नमस्ते भारत। हम BALRAM KISAN हैं बड़वानी मध्य प्रदेश से और आज हैं चोपड़ा जलगांव के पास वडोदा विटनेर। संदीप जी हैं और ये साइड कुछ अनोखी है इसलिए मैं इंट्रोडक्शन करा रहा हूँ। ये प्लांट इलेक्की का है जो दक्षिण भारत में ज़्यादा होता है, मध्य भारत महाराष्ट्र में होता ही नहीं, करते ही नहीं। एक किसान निकल के आए हैं जलगांव में जिन्होंने ये प्लांट लगाया है। प्लांट की कीमत भी पच्चीस रुपए की आती है और ट्रांसपोर्ट वगैरह जोड़ के तीस पैंतीस रुपए तक तो प्लांट तक पहुंचते हैं। <laughs> पाँच बाई सात पर लगा हुआ है और हाइट ज़्यादा जाती है, पत्तों का साइज ज़्यादा है। शायद मेरे हिसाब से ये पाँच बाई नौ पे होना था, अभी समझते हैं। फल की शुरुआत हो रही है, फ्लावरिंग दे रहा है, पूरा ग्रीनरीज दिखेगा है संदीप भाई।
हाँ हाँ।
संदीप जी परिचय दीजिए, हम कहाँ पर है और ये अलग क्या है बनाना में यहाँ पे।
मैं संदीप सुभाष पाटिल, रहने वाला वडोदा, तालुका चोपड़ा, जिला जलगांव, महाराष्ट्र से।
हम्म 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 हम्म
ये वैरायटी है येलक्की बनाना।
बराबर
इसको इंटरनेशनल इस, इसका नेम नेपुवन भी इसे इंटरनेशनल मार्केट में कहा जाता है।
बराबर।
तो ये वैरायटी मैंने ये जो प्लांट है ये तमिलनाडु से मंगाया था, मदुरई से।
हम्म हम्म हम्म
इसका प्लांटेशन किया था मैंने बीस जनवरी को।
बीस जनवरी को, ओके।
हाँ, तो अभी ये आठ महीने कंप्लीट होके नौवे महीने में और फ्लावरिंग सेवेंटी परसेंट फ्लावरिंग आ चुका है।
फ्लावरिंग जस्ट शुरुआत हो गई है।
हाँ,
नौ महीने में फ्लावरिंग दिखती है और फ्लावर कैसे दिखता है, अगर ये जी नाइन पौधा हो तो हमारे साधारण भाषा में किसान कहेंगे वायरस वाला पौधा है, है ना।
वायरस वाला एलची है।
Elaichi ये बहुत ही न्यूट्रिशन वैल्यू वाला केला है और सबसे महंगा केला ये बिकता है। जब फल कंप्लीट बनेगा तो इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत अच्छी होगी। मार्केट आपने समझ के लगाया होगा या कैसे आपने प्लान किया?
हाँ, मार्केट समझ के लगाया था।
हम्म
ये अभी जो फिलहाल जो कंपनी काम कर रही है सह्याद्री रिलायंस, जो इनके खुद के मॉल है, खुद की आउटलेट है बम्बई, पुणे, नासिक, औरंगाबाद, ये सिटियों में, तो वहाँ पे बहुत सारी डिमांड है इसको।
हम्म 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 क्या रेट की एक एवरेज एंड डिमांड है इसकी?
इनके इसका एवरेज एंड डिमांड आज के अगर रेट की तुलनात्मक किया जाए तो आज के रेट वाशी मार्केट में खुले इसके छः हजार दो सौ रुपया क्विंटल का, दो सौ रुपया,
हम्म क्विंटल छः हजार दो सौ और हमारा यहाँ का बोर्ड रेट बारह सौ का है, मतलब बारह दून चौबीस, बारह ते छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ, पाँच गुना रेट ज़्यादा है।
बारह सौ का है। तो मगर ये एवरेज भी, हाँ, पाँच गुना रेट ज़्यादा होता है इसका। और इसका ट्रांसपोर्ट खर्चा ही खुद एक्सपोर्टर ही देता है।
बराबर, अगला ही देगा।
अगर वाशिम मार्केट लेके जाना है तो ये ट्रांसपोर्ट जो भी लगता है ना, तो वो पे करता है, अपने को एक रुपया नहीं देना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म
या कि यानी कि आपको यहाँ पे ही सिक्सटी टू रुपये उसका जगह पे ही मिलता है।
जगह पे ही मिलेगा, एकदम बराबर। सिक्सटी टू रुपये। <laughs> पर केजी। इस तरह का बड़ा होने के बाद दिखेगा ये केला। इसका जी नाइन से जनरल वेट कम आएगा, ये बात है, तो इसलिए रेट आपको ज़्यादा तो मिलना स्वाभाविक है। लेकिन
इसका वेट अभी तक एवरेज एंड एवरेज ज़्यादा से ज़्यादा अट्ठारह तो बीस किलो आया है और हाँ कम से कम बारह या तेरह किलो
अच्छा, बारह तेरह से बीस तक आता है वजन।
आता है वज़न।
हाँ, ओके। काफ़ी सुंदर प्लाट आपने बना लिया है, लेकिन <laughs> जनरल किसान को ऐसा लगेगा कि कुछ आपने अलग किया तो है, लेकिन अभी रिजल्ट देखेंगे फिर बात करेंगे, ऐसा कुछ ना कुछ होगा।
वो सही है, सब बोलते ही है अभी तो लगाया है, अब देखते कौन लेके जाता है, कैसा बिकता है, पूरा लेके जाते हैं या फूल लेके जाते हाँ।
<laughs> हाँ। हम्म हम्म। पूरा समझते हैं, साइकिल पूरी समझते हैं। अच्छा है, नई करने की शुरुआत करी, कुछ मेहनत आपने करी है इसमें। आप जैसे किसान अगर आगे आएंगे तो हम भी रेवा फ्लोरा में फिर Elaichi का प्लांट बनाना चालू करेंगे, लेकिन वो क्षेत्र के हिसाब से मनस्थिति बदलेगी किसानों की तब होगा, नहीं तो किसान डर जाएगा कि ऐसा तो मेरे यहाँ वायरस का पौधा तो नहीं है ये, ये जबकि नेचुरल है, है ना?
बिल्कुल जरूर, सब होगा नेचुरल। हाँ हाँ
ऐसा सोच जाएगी कि ये वायरस का प्लांट तो नहीं है।
एक गोल होके ऐसा मेरा दोस्त का परसों के दिन माल निकला।
हाँ, जो माल कटा वो जी दिखाइए।
हाँ।
हाइट ज़्यादा रहती है प्लांट की, पत्तों की हाइट ज़्यादा रहती है, डंडे की हाइट ज़्यादा रहती है और केले का साइज छोटा रहता है।
इसके भैया ये नीचे वाला जो है ना, इसके भी सब्जी बनाने हैं।
हाँ, इस तरह का ये टेढ़ा होगा, है ना?
हम्म, हम्म।
हम्म, बराबर।
इसका वजन बाईस किलो है सर, देखिए कांटे पे ही रखा है, बाईस किलो वजन है।
अच्छा, एकदम बढ़िया। हम्म हम्म हम्म। छोटा छोटा केली रहेगी इसमें। न्यूट्रिशन वैल्यू के कारण ये रेट में बिकता है, अच्छी बात है ये। इसमें एक चीज़ संदीप भाई मुझे समझ में आ रही है, ये आ, क्या हम इसका ग्राफ अभी जो है इससे और बड़ा कर सकते हैं क्या, या ये आइडियल ग्राफ है?
हाँ कर सकते हैं सर, बड़ा नहीं नहीं इससे बड़ा कर सकते हैं। ये भी छोटा अभी मुझे लगने लगा, मगर मैं सात पाँच कभी किया नहीं था।
हाँ हाँ
ये वैरायटी ऊंची जाती है, मैंने वहां से देख के आया था तो मैंने सात पाँच पे किया, मगर, मगर मेरा अगला प्लांटेशन बाजू में ही है, वो मैं आठ से ऊपर ही करूंगा।
हाँ, इसलिए पहली शुरुआत। हम्म। इसमें दो चीज मुझे समझ में आ रही है। एक तो आपने क्या किया है, ये बड़ा रखा है और ये छोटा रखा है, है ना?
हाँ बराबर, पास पास में दूर है,
लाइन में पौधे पास-पास में हैं और लाइन से लाइन दूर है। इसको अगर सराउंड में लिया तो मुझे जहां तक लगता है, हाँ सब तरफ लिया तो ये जो पत्ते छांव में आ गए हैं, ये मुंह पे से पीला पड़ना चालू हुआ है, मतलब अब ये पत्ता धीरे धीरे रिवर्स हो जाएगा।
सब तरफ ज्यादा। हम्म रिवर्स हो जाएगा।
ठीक है, ये प्रक्रिया अगर सराउंड लिया तो मैं जहां तक समझ पा रहा हूं या तो पाँच बाय नौ पे जाना चाहिए, हाँ जिगजैग, या पाँच बाय दस, दो में से कोई सा ग्राफ आपको लेना चाहिए।
पाँच बाय नौ जिग जैक
मिनिमम पाँच बाय नौ तो एक एकड़ में नौ सौ अड़सठ प्लांट आएँगे, पूरा सराउंड रहेगा। और ये अभी जो केला दिख रहा है, मुझे ऐसा समझ में आ रहा है कि ये इससे 20 से 30 परसेंट वृद्धि में आएगा,
प्रीमियम आएगा।
अच्छा।
क्योंकि नीचे तक के पत्ते आपके रहेंगे ना, ये मजबूरी में हमें साफ करना पड़े जो सूख गए।
सूख गया।
ठीक है, अभी ये पत्ता हरा है लेकिन फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहा है, छांव आ चुकी है, तो ये पूरे सारे पत्ते अपने काम में आए, इसलिए सराउंड ग्राफ चाहिए।
बराबर। छाव आ चुकी है।
और ये जो एक तरफ झुका है, ये एक ऐसा थोड़ा सा डर प्रतीत करता है कि कहीं आंधी तूफान आएगा तो गड़बड़ ना हो जाए, इसलिए सराउंड ग्राफ चौतरफा चारों तरफ से बराबर।
हम्म। गिर जाएगा।
अभी ये जिधर साथ है उधर झुक गया है,
बराबर।
तो एक जैसा रहेगा।
तो एक जैसा रहेगा तो सीधा ही रहेगा।
तो हाँ, लाइन से लाइन पांच, पौधे से पौधा दस कर सकते हो झिकझिक, या पौधे से पौधा नौ, तो पैंतालीस स्क्वायर फीट बनेगा।
सीधा ही रहेगा। बस। बस।
और मैंने कई सारे दक्षिण भारत में ऐसे प्लॉट झिकझिक में करवाए हैं और काफी सुंदर रिजल्ट है। बीस पच्चीस, बीस पच्चीस किलो का एवरेजन लेते हैं।
अच्छा।
कर्नाटक, केरला, आंध्रा में इस टाइप के जो प्लांटेशन करते थे, फिर मैंने उनको चेंज करवाया है और वो पाँच बाई नौ पर गए हैं।
अच्छा।
नाली पाली किया हुआ।
हाँ, सेम आज जो अपनी अपनी क्लास हुई ना, सेम एज इट इज.
आप हम्म हम्म अच्छा।
तो आप इसकी रटून भी कंटिन्यू रखो ना, क्योंकि अभी पौधा ही महंगा है, यहाँ बहुत सारी कंपनियां बना नहीं रही है, बाहर से आपको दक्षिण भारत से पौधा लाना पड़ा, फिर ट्रांसपोर्ट, तो तीस रुपए तक तो आप पौधे तक ही पहुंच गए।
हाँ रिटर्न तो रखना ही है इसका। गई है पौधा बराबर।
फिर फर्टिगेशन, मैनेजमेंट, ड्रिप इरिगेशन, तो हम रटून को भी कंटिन्यू लें। अभी ये सिंगल में ही ऐसा लग रहा है कि ग्राफ छोटा है पांच बाय सात, अब इसका पिल लोगे तो इसके फिर बाहर निकल जाएगा, इसलिए पांच बाय दस, पांच बाय नौ पे गए तो बहुत सुंदर बनने वाला है।
तो रिटर्न में और बाहर निकल जाएगा।
और अच्छा है आपने शुरुआत करी है नई, तो जलगांव में Elaichi केला आ गया है, ये अच्छी बात है।
जलगांव चोपड़ा।
मेहनत और डेयरिंग महाराष्ट्र करता जरूर है और प्रोत्साहन मिलता है। अब अलग-अलग मॉल बन चुके हैं। ये Elaichi का फल है, ना कि वायरस का। <laughs> बार बार मैं याद दिला रहा हूँ पब्लिक को ताकि समझ जाओ, Elaichi में न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा है और बासठ रुपये किलो है, पैंसठ रुपये किलो आज का रेट,
आज के रेट है। कम से कम चार हजार रुपये तक आता है सर ये। कम से कम चार हजार रुपये आइडियल है इसका।
कम से कम चार हज़ार। ओके, हम्म,
चार हजार के नीचे अभी तक तो आया नहीं है।
अभी तक आया नहीं।
नहीं।
ओके, थैंक यू संदीप भाई, अच्छा लगा आपका प्लॉट विजिट करके, और हम कामना करेंगे इससे आप अच्छा पैसा बनाओ और रटून भी लो। बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू
कमल कैसे तोड़ रहे हो ऊपर जा करके?
नहीं, ऊपर जाकर के नहीं सर, उसको है ना नीचे से ही।
हाँ, धराते ही उसमें हुक में बांधा, हाँ
हाँ, हुक में बांध के नीचे से ही उसको कट करना पड़ रहा है।
नीचे से ही कट करना पड़ रहा है।
हाँ।
ये जो कमल है ये नीचे से ही तोड़ना पड़ेगा क्योंकि इतना ऊपर जा नहीं पाएंगे। Yes, thank you Bharat.